मेटा आज जासीं डिसकस करांगे साइंस विशे दे चैप्टर नमबर एक तों लेकर चैप्टर नमबर छे दे पजां एमसी क्यू आज जडे एमसी क्यू है तोडे जडे पाठ फुस्तक है उदे चेडे अभियास दे बीच दे ओभी एमसी क्यू बीच इंकलूटेड है ते होर जडे एक्स्ट्रा इंपॉर्टन्ट एमसी क्यू है उन्हानों भी यासी दे चे कबर किता होया है तो इस वीडियो तो अन्हों फाइदा होएगा कि तोड़ी जड़ी स्टेप बाइस स्टेप जड़ी हो बोर्ड एक्जाम वास से प चैप्टर नंबर बारा तक दी होएगी उदेव चीवी असीं पज्यां एमसी क्यू नूं कबर करांगे ते जड़ी वीडियो आएगी एमसी क्यू ते ओपते ओ चैप्टर नंबर 13 तो लेके चैप्टर नंबर 18 दी होएगी इस त्रिके नाल तो अड़े टोटल जड़ी है स साड़ी तीन वीडियो आएगी एमसी क्यू देव उपर ते टोटल 150 क्वेश्चन जड़े है तो अड़े देचासी काबर करांगे तो चलो शुरू कर देयां आव देखो बेटा पहला क्वेश्चन आए देवेचे कि हेट लिखी गईर साइनिक क्रिया दे समंद वीचे केडा कथन गलत है एक सानोर साइनिक सम्मिकरन दित्ती होई है लेड ओक्साइड प्लस कार्बन ते ए प्रोडक्ट बना रही है दो प्रमानू लेड दे और प्लस कार्बन डाई ओक्साइड फिर पहला आप्शन ही कि लेड दा लगू करन हो रहा है दंबर बी ते है कारबन डाई ओक्साइड दा आक्सी करन हो रहा है असे शिर्फ इसे गलत चूज करना है कारबन दा आक्सी करन हो रहा है लेड अक्साइड दा लगू करन हो रहा है ते ओप्शन सानों दित्ती होई है ए यते बी कह रहा है क्या ये दोनों गलत है A याते C, दुजी option है तीजी option है, A, B याते C, तीचोती option है सारे, तो वेटा इड़ी जड़ी right option रहेगी ओ, option number A क्योंकि A भी गलत है A भी गलत है according to chemical equations देखे दें question number 2 question number 2 क्या वो हो रहा है अनू कि हेट लिखे विचों केड़ी अदा आते है जेड़ी दातां दी क्रिया सिलता लड़ी विचे मोजूद रहें दी है दातां दी क्रिया सिलता लड़ी पहला एड़ी खोवेटाज देज option oxygen, फिर chlorine, bromine, ते hydrogen ते इदा जड़ी राइट आंसर रहेगा option number uda that is oxygen question number 3 लोहा हेट लिखे केड़ी दात नो उसते को उलतों विस्थापित कर सकदा है option A है aluminium, zinc, copper या फिर gold ते right option है दी बटा option number C, ED भाग that is copper चौत्ता question O क्रिया जिस विच ताप दा उत्सर्जन होंदा है उन्हों कहन दे है मेटा सानों पता है जिदे ताप दा उत्सर्जन होंदा है O है ताप निकासी क्रिया ता इदा उत्तर रहेगा ED चलते हैं question number पांच दी तरफ जल दे बिजली आपकटन नाड उत्पन हाइड्रोजन आते आक्सीजन दा मोल अनुपाथ है जिदे अनुपता ये H2O है तो आक्सीजन दे दो और हाइड्रोजन दा एक ते option number उड़ा इसे right answer जंगदार साइनिक सुत्र चार ओप्शन दित्ती है बटा आसी दे चे जंगदा साइनिक सुत्र दा पता करना है ते option number ED F2O3XH2O इसे right answer तुसी बटा आपने pen और copy नाल लेके बैठो और हर question नो जए तुसी अपने copy ते note करो ता कि जएदे revision करना होए तो तौनू असानी होएगी question number 7 है तिजाबी गोलदा पी एच मान होंदा है तिजाबी गोलदा सानू पता यह बटा पी एच स्केल जेरो ते 14 ता की चलता है सात जड़ा उदे उदासी न्यूट्रल है सात तो गट ते जब भी हैं सात ते उपर खा रही हैं ते जिदा उत्तर रहेगा लेस देन 7 अठ्वं क्वेशन है वटा उदासी न्यूट्रल पी एच मान ये थे पी एच है वटा पी एच मान है अनू पता यह उदासी न्यूट्रल पी एच मान कितना हुंदा सात है उन्हें में तो अनू 10 के अट है चलते हैं क्वेशन नमबर 9 दी तरफ Na2CO3 दा प्रचलित नाम है Na2CO3 दा प्रचलित नाम है पहला ओप्सिन है ब्लेचिंग पावडर दुज्जा बेकिंग सोड़ा पलास्टरो पैरिस और फोर्थ वान इस वासिंग सोड़ा सानू पता यह Na2CO3 क्या चीज़ाए कि दा फार्मूला है दाक्टर टूटी होई हड़ी नू सही जगाते स्तीर रखन लई किस दी वर्तों करदा है पैर दी ओप्सिन है सिमिंट दुजी जिफ्सम ती जी प्लास्टरो पैरिस ती चोथा है सोड़ा सानू पता यह वाटा क्या है ओगा प्लास्टरो पैरिस सी ओप्सिन इज राइट ओप्सिन क्वेस्टन नमबर 11 एसिड नाल खार दी क्रिया दे फल्चरो लून अते जल प्राप्त हुन दे हैं इस क्रिया नू आख दे हैं तानू पता यह एसिड और बेस रेक्ट करदा है ता किडी प्रोसेस बन दी नूट्रिलाइजेशन एट इज उदासी करण चौत बार्मा क्वेस्टन है वेटा गैलविनी करण समय किस दाद दी पर चड़ाई जान दी है जब जदो में गलवाइनाजेशन हों दी है वेटा ते एक दाद दी पर दुज्जे दाद दी चड़ दी है ते आसी क्रिया भी किती होई है ते ओप्शन इस सी इस ए राइट ऑप्शन जिस दी गाद दाद दी है वो पर तजड़ी हो चड़ाई जान दी है देखे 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 देटा क्वेशन नमबर थाटीन ए वीडियो थोड़ा तीजी नाल बनानी पेएगी वेटा तो आणनों जाद इदे चाएं एक्स्प्लीन नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी पन्या क्वेश्चन असी attempt करने है तेरा क्वेश्चन है साधारन अवस्था विच द्रव अवस्था विच मिलन वाली अदात या अदात्तु है पहला क्लोरीन, ब्रोमीन, ख्लोरीन और आयडीन सदारन अवस्ता वीच द्राव अवस्ता वीच मेलन वाली अधात्तू तो वेटा अधात्तू तही देवेच गेड़ी यह जड़ी द्राव अवस्ता चुन दीए ओ है ब्रोमीन B ओप्शन एड़ा एमफोटेरिक ओक्साइड है चार ओप्शन है देती है वेटा इदेच एमफोटेरिक ओक्साइड है Na2O, BaO, ZNO या K2O ओप्शन C इदेच क्या है एमफोटेरिक ओक्साइड है वेटा क्वेश्चन नमबर 15 दातनों कटके पतली चादर वीच बदले जा सकता है दातनां दा एह गोण अखवांदा है पहली ओप्शन है कुटेरिक ओप्शन है कुटेरिक ओप्शन नमबर ओड़ा पहली ओप्शन क्वेश्चन नमबर 16 क्रियसिलता लड़ी वीचे सबतों बद क्रियसिलता केड़ी है वेटा जड़ी चार तर ना लिखिया है सोडियम, मैगनीजियम, गोल्ड और पोटासियम इनने वीचे सबतों जड़ी बद क्रियसिल है हो है पोटासियम इथें दा आन्वी सुत्र थोड़ा मिस्तेक है वटार ते 90 सुत्र C2H6 है जिस विच प्वेली उप्षिन देरं किए 600 स्न jiujn g बंधन है 800 स्न yujn g बंधन या 900 स्न बंधन है वेटा सुषिज्ञ बना करके लिख सकते हो तो यह दा बनेगा option number एड़ा बी option साथ साय सिंजोजक बन देनान question number 18 ब्यूटे नॉन चार कार्बन योगी है जिस दा क्रियात्मक समू है यह दे विच्छ तो तुछी दसना है बेटा यह दा ब्यूटे नॉन तक क्रियात्मक समू केड़ा है ते option number C एड़ी बाग की टौन इजे राइट आंसर चल दें question number 19 बोजन बनान समय जे करपा अंडया दा थला बारों काला हो रहा है ता इस तो स्पस्ट है की मला उदा क्या कारण है number 1 बोजन पूरे रूप इच नहीं पके आए number 2 है बालन पूरी तरह नहीं जल रहा है number 3 है बालन सिल्ला है या number 4 बालन पूरी तरह जल रहा है ता नूँ पता यह बेटा पान पारी तोड़ी को मदब इगिशन प्लाइव मैगनेशियम प्लस दो ऐएन मैगनेशियम प्लस दो आइन हैं तीज्जा है कैल्शियम प्लस आते मैगनेजियम प्लस दो आइन या कोई नहीं तो ऑप्षिन सी पार्ट इस राइट आंसर एस्टिक एसिड दी अलकोहल नाल करिया नू कैंदे यान नमबर उडवाग है तो पहली ऑप्षिन है डिकार्बोसिलेशन नमबर दो वागते है बहुली करण साबने करण या एस्ट्री करण इधर राइट उत्तर रहेगा ओप्षिन नमबर डी तो दें क्वेशन नमबर ट्वन्टी टू एस्टिक एसिड विच किन्य प्रतिसत मिलाया गया पाणी सिर्का खवांदा है पहली अप्षिन है पांच प्रसंट तो डूजी पंदरो प्रसंट तो बी प्रसंट तो इकई प्रसंट तो एब एटा थी अठाई प्रसंट आएगा अठाई प्रसेंट ते चोथी है ती प्रसेंट तो चाड़ी प्रसेंट तो इदी ओप्षिन नमबर उड़ा तो पहली ओप्षिन ठीक है जिकर आसी है स्थीक ऐसीड जो पांज तो लेके आठ परतिशत पाणी पांदे है ता उदर रिजालिट वज्यों सानू सीरका मिलदा है प्रोपे नॉन दा क्रियात्मक ग्रूप है क्वेशन नमबर 23 प्रोपे नॉन दा क्रियात्मक ग्रूप है देखो लिखा वया बेला ओ एच या सी एच ओ सी डबल बॉंड ओ या सी ओ ओ ओ एच तो आउप्षिन सी इजे राइट आंसर अगला है कार्बोक्सलिक एसी बीच फंक्चनल स्मूव हूपस्तित हो नॉनदा है कार्बोक्सलिक एसीड वीच फंक्चनल गृप द दशना है वीड़ा था question number 25 ethanoic acid दा सुतर है ethanoic acid दा सुतर दा सुतर है C2H2OH या CH3OOH3 CH3COOH या last option है C2H5COOH option number D is a right answer alkyne दा सदारन सुतर है alkyne दा सदारन सुतर है देखवेटे चार option देती हैं अदेगोल alkyne दा सदारन सुतर है तो वो है option number CnH2N-2 mandleave ने boron अते alkyne दे बिचकार खाली था चड़ी सी जिस दे बाद इस विच पता लगया तत है जिटे मेंदली दा प्रियोडिक टेबल है वेटा उदे कुछ जगा जड़ी है उनने खाली चड़ी सीगी बाद दे विच मैटल डिस्कवर हुए सीगे ते ओ मैटल हैगा gallium question number 28 आवर्ती सार्णी दे किस पीरियड वेच खब्बे ते सज्जे जान वाले परमानुआ दा आकार बुलता है जिकर आवर्ती सार्णी विच आसे लेफ्ट टो राइट मूव करते हैं तो परमानुआ कार के ओंदा है वेटा सानु सारे नूँ पता है कट दा है 29 एट लिखे दता है विचो केड़ तात असानी नाड़ गवा देवेगा क्योंकि पोटासियम क्रियसिल है ते इस अब तो पहला यही रियक्ट करेगा तो आप्शन नमबर सी इसे राइट आंसर क्वेशन नमबर थर्टी हेट लिखे विचो थोड़े जी मिस्टेक है हेट लिखे विचो केड़ा पीरियड दो दे तता दे लई सब तो बहारला सेल है दो दे तता लई तो पता ही है विटा केड़ा सेल होंदा है वो एल सेल चल दें क्वेशन नमबर थर्टी वन दी तरफ थे क्वेशन नमबर कती है आस्टर नियम दा प्रति पादन किता सिगा कि आस्टर दा नियम जड़े हों कीने दिता सिगा थे अनुपता ही आस्टर दा नियम कीने दिता सिगा निव लेंड ने आवार्ती नियम दा मोडी सी यह अवर्ति नियम् दा मोडि सी बूरा नुवलांड शी डावर्नियर सी मैंडलीव सी या लेवर मेयर लोठर मेयर सी तर यह डावनियर बेटर डड़ा है यह ते सानु पता है क्या ओप्षिन रहेगी दी ओप्षिन नमबर सी इडीबाग मैंडलीव क्वेशन नमबर तेती एक तात दी एलेक्ट्रोनिक तर्तीव दो आठ एक है मल पहले साल चे दो दुझे जाठ तीजे चे एक है ए तात उपस्तीत है तान दसना है कि केड़े गुरूप दे वीचाएगा ते बाट तान पता ये बाहराले साल चे किनने है एक ते एक गुरूप बनेगा दा अठारमा एट लिखें वीचाओं केड़ी तर्तीव दातमी गुण प्रदसित कर रही है सनु लेक्ट्रोनिक तर्तीव दित्ती है सनु पता ये धातमी दसना है कि जीड़े ऐलिमेंट दे या ताट दे बाहरवाले सेल बिच एक दो या तीन एलेक्ट्रोन ओधातमी तर्तीव रख दें पहले चे लास्ट साहल चे दोजी चे चारी चे चे आठ ते चोप्शण रहेगी द फरस्ट मैंदलीव आवर्ती नियम अनसार आवर्ती साणनी वीच तत्ताँ दी व्यवस्ता मैंदलीव ने जड़ा मला प्रियोडिक्टेवल दित्ता सीगा वोदे तत्ताँ दी व्यवस्ता किस त्रिक्के नाल किती किया प्रमानु संख्या नाल सी क्या प्रमाणु पूंज निताल सी, सानु पता ही है, मैंने लीव दिजिए रिया है, वो प्रमाणु बद दे हुए प्रमाणु पूंज नाल सी, तो option number C, प्रमाणु पूंज दे बद दे करम, बेच उदा अरेंजमेंट सी गा, question number 36, मनुख विच गुर्दे, एक तंतर दा ब मलतिया, देखते है, question number next, 37, पूदे बीच, पूदे बीच, जाइलम दा कम, पूदे सानु पता है, ये जाइलम जीडा है, पूदे जड़ों तो पानी, आते खनीज पदार्थ, खिच के, पत्यां तक लेके जान दा है, ते option रहेगा दा उड़ा बाग, पानी दा परिवहन, देख दें, next, 38, स्वेप उसी पूदे जरूरी है, कार्बंडा योक्साइड, आते पानी, क्लोरोफिल ये भी जरूरी है, सूरे इदा प्रकास भी जरूरी है, तो इदा option रहेगा उपरोक्त सारे, क्वेशन नंबर 39, पाइरुवेट दे विखंडन नाल, कार्बंडा येकसाइड पानी आते ता पूर्जा देन दी प्रतिक्रिया वापरदी है, ते किरे जबापरदी है विटा, साइटोपलाजम विचे, माइट्रोकॉंट्री है विचे, क्लोरोपलास्ट विचे या फिर नुकलियस विचे, ते जड़ी है, एज इदनी मिक्रिया हमाँ है सारी, option नंबर 1, माइट्रोकॉंट्री है ज़े राइट आंसर, हरे पौदे विच पोशन होंदा है, हरे पौदे स्वेपोशी है, विखम पोशी है, सानुपता ने सारे नुहीं, क्या एगा हो, स्वेपोशी, पोशन होंदा है, हरे पौदे विचे, ते चलते है, question number 41, साक रिया विचे, पौदे या तो, ने पौदे निया आएगा, साक रिया विचे, मुक्त हुंदी है, oxygen, carbon dioxide, सानुपता देखते है, question number 42, क्या हो रहा है, अनाक्सी क्रिया दे फल्स रूप, लेक्टिक अमल बन दा है, संदसन है कि अनाक्सी क्रिया दे विचे, लेक्टिक असिर बन दा है, इस्ट दे विचे, खम सेलां विचे, पेसी सेलां विचे या फेफड़ें विचे, अनने पता है, जड़ा लेक्टिक असिर एकॉमलेट हुन दा है, वो muscles दे विचे, पेसी सेलां दे विचे, question number 43, हे ठीकें विचे हो, केड़ा पौदा हार्मोंस है, आसी देखना है, केड़ option भी नहीं है, ये भी human body दे विचे होंदा है, ते option D, इसे right answer, cytoklin, question number 44, दो नाड़ी सेलां विचे कार खाली था नू कहेंदे है, जे कर तुसी मेरी 2019 दा जड़ा में previous year question पर दी वीडियो अप्लोड किती है, उदे शाइनेप दे उपर एक question आया हुआ, और वो पांच नंब पर दा question है, ते दो सेलां विचकार क्या होंदा है, जे जेड़ा जगह है, उन्हों कहेंदे है, साइनेप, दिमाग उत्तर दाई है, वो दो दिमाग किसलिए उत्तर दाई है, सोचन लें, बिल्कुल, दिल दड़कन नो एक सार रखन लें, ये भी क्योंकि दिमाग ही सब कु रखन लें, या उपरोक्त सारे, तो आशर है, कह रहे गादा, डी पार्ट उपरोक्त सारे, तो मूग करते है, question number 46 ती तरफ, वादा हर्मोन दा, रिशाव होंदा है, देखो वादा हर्मोन, सब तो बड़े गरंदी, पीच्री गरंटी, ते पीच्री गरंटी ही, इदली, र राइट आंसर, संकट कालीन हार्मोन, कहांदे यान, जीड़े संकट कालीन हार्मोन से, वादा, बबब बोल दा, क्या चीज है गए, अड्रेनेल, तो आंसरी दा, पहला ही ठीक है, अड्रेनेल, राखवांदे यान, ते, जीने, question number, next किड़ा है, अड्रेनेल, पौधें विच हार्मोन, किसनों कंट्रोल कर देयन, पौधें विच, वो ते, जल वादे ली, इसाई वादे ली, जल कंट्रोल ली, या फिर, कोई ने, तो वेटा, इदा है, दिसाई, दिशा जड़ी होंदी है, पोद्दा जड़ा हर्मोन्स है, वो कंट्रोल करता है, दिशा आई वादे, नुँँ ते, 49th question है, साड़े आहर वीचे, आयोडीन दी का आटनाल की होंदा है, ते सानु सारे नुपता है, आयोडीन दी का गोटर गोटर या गल गोटू रोग, सुगर नुँ, सुगर दे आएगा, रोगी नुँ केड़ा इंजेक्शन दिता जानदा है, आनुपता ही है, यासे क्या बलता है, इंसुलीन दा, थायरेक्सिन दा, एस्टोजन दा, या टेस्टो, साइट्रोन दा, ते बेटा, सुगर दे तो बेटा, आज दी वीडियो बीच इनना ही, क्योंकि आसी पूरे पहले 6 चैप्टर दे, एक ते लेके 6 चैप्टर दे, पार्ट होस्तक दे बीच सारा, जितने भी MCQ हैं, ओ, तो एक्स्ट्रा MCQ जो भी उदेच बन दे हैं, ओ सारे आसी हल किते हैं, ये वीडियो नंबर 1, तो जेड़े वीडियो नंबर 2 आएगी, ओ चैप्टर नंबर 7 तो लेकर चैप्टर नंबर 12 तक, और वीडियो नंबर 3 जो आएगी, ओ चैप्टर नंबर 13 तो लेकर चैप्टर नंबर 18, तक दे पूरे क्वेश्चन उदे वीचे कबर होनगे, तो बेटा, आज दी वीडिय इतना ही इस चैनल जल्दी तो सब्सक्राइब कर लो लाइक कर लो शेर करो जुरूर थैंक यू